आप सबको स्वागत है। आज हम सत्रह अप्रैल की ईश्वर वरदान में पहुँच चुके हैं। हमको रचने वाला हम कहते हैं भगवान है, खुदा है, अल्लाह है। तो हमारे अंदर परमात्मा या खुदा या अल्लाह की आकर्षण मूर्तता होनी चाहिए, मतलब हमारे अंदर उनकी तेज, उनकी शक्ति होनी चाहिए, जिससे कि हम जो चाहें इस दुनिया में सबका भला करना अपना तो होता ही है, लेकिन सबका भला करना चाहें तो वो भी हम कर पाएं। तो क्या हमारे अंदर वो तेज है, क्या हमारे अंदर वो आकर्षणता है कि हम औरों को आकर्षित कर पाएं? इसी के बारे में आज परमात्मा कहते हैं कि दिल में एक दिलाराम, दिल को आराम देने वाला दिलाराम बसाकर सहजयोगी बनने वाले। दिल में अगर कोई बस जाता है व्यक्ति तो उसके साथ योग, उसकी याद, योग मतलब याद सहज हो जाती है। तो क्या हमने अपने दिल में परमपिता परमात्मा भगवान अल्लाह जी हुआ खुदा शिवा ज्योतिर्बिंदु, शंकर जी नहीं, शिवा ज्योति बिंदु, उनको क्या हमने बसाया हुआ है? तो परमात्मा कहते हैं सहजयोगी बनने वाले सर्व आकर्षण मूर्त भवा। जब हमारा उनसे योग लग जाता है तो हमारे अंदर वो सारी आकर्षण करने वाली शक्तियां आ जाती हैं, जिससे कि लोग आकर्षित होते हैं। तो परमात्मा कहते हैं दिलाराम को दिल देना अर्थात दिल में बसाना। हम व्यक्तियों को दिल दे देते हैं और उसके बाद में जब धोखा खा लेते हैं या कभी हम ज़्यादा इस्तेमाल हो जाते हैं, यूज हो जाते हैं, तो हम अपने आप को विक्टिम समझना शुरू करते हैं कि मुझे ही सब कुछ करना पड़ता है। और साथ-साथ हमारे अंदर वो हीन भाव आ जाता है, घृणा आ जाती है, नफरत आ जाती है और हमें लगता है कि कहीं ना कहीं हम स्लेव बन चुके हैं। लेकिन ये वैसा प्यार नहीं है जिसमें कि आप स्लेव बनो या आप भिखारी बनो किसी के प्रेम के लिए, या तो फिर आप किसी के विक्टिम बन जाओ जो कि आपको बार-बार इस्तेमाल करे, यूज करे और छोड़ दे आपको। ये दिल में बसाने वाला परमपिता परमात्मा हमें यूज नहीं, हमें सही दिशा दिखा करके, सही कर्तव्य कर्म करवा करके हमारा औधा, हमारी सोच, हमारे बोल, हमारे कर्म ऊंचे कर देता है, जिससे कि हमें ही सुकून मिलता है। तो परमात्मा यहाँ कहते हैं कि जहां दिल होगी वहां ही दिमाग भी चलेगा। सही बात है, अगर आपका धन में दिल है तो दिमाग धन में चलेगा, बच्चों में दिल है तो दिमाग बच्चों में चलेगा, अपनी सेहत में दिल है तो सेहत में चलेगा, या किसी व्यक्ति में है तो व्यक्ति में चलेगा। तो इसी तरीके से परमात्मा कहते हैं जब दिल और दिमाग अर्थात स्मृति, दिल और दिमाग मतलब कि फीलिंग्स और थॉट्स, ये दोनों चीजें साथ साथ होनी चाहिए, तब योग लगता है परमात्मा से। दिल और दिमाग अर्थात स्मृति, संकल्प, शक्ति सब बाप को दे दी। स्मृति भी, संकल्प भी, मेरा मन नहीं है, परमात्मा का मन अभी है। शक्ति, जो भी मैं शक्ति मेरे को परमात्मा ने दी है वो मैं भगवान को याद करने में, भगवान के कार्य में लगाऊं, तो मेरे सारे कार्य परमात्मा को भगवान कर देंगे। सब बाप को दे दी, मन, वाणी और कर्म में से बाप के हो गए। मन, वाणी और कर्म से बाप के हो गए कि जो उन्होंने कहा हुआ है, सिखाया हुआ है, उसके अनुसार ही मेरे संकल्प चले, मेरे बोल निकले और मेरे कर्म हों।
बाप के हो गए तो और कोई भी संकल्प व किसी भी प्रकार की आकर्षण आने की मार्जिन ही नहीं। और मतलब कोई अपवित्र जो कि मर्यादाओं के अनुसार नहीं है, जो कि सही सोच नहीं है, जो कि नॉर्मल दुनिया वालों जैसी सोच हो गई है, वो आ नहीं सकते। उसकी मार्जिन ही नहीं है। स्वप्न भी इसी आधार पर आते हैं। लेकिन अगर दिल किसी और व्यक्ति के साथ जुड़ी हुई है, कहीं ना कहीं दुख फील हुआ है, किसी ने कुछ किया है, आपको छोड़ दिया, आपके साथ नहीं रहे, या आपके साथ धोखा किया और आपके दिल वहां अटकी हुई है उस धन में, उस संबंध में या किसी भी चीज में, तो फिर आपके स्वप्न में भी वही आएगा। जब सब कुछ तेरा कहा तो दूसरी आकर्षण आ ही नहीं सकती। जब सब कुछ तेरा कहा तो दूसरी आकर्षण आ ही नहीं सकती। किसी चीज से, किसी व्यक्ति से, किसी वस्तु से हमारी आकर्षण हो ही नहीं सकती। जब हमने कह दिया सब कुछ आपका है, तो बुद्धि में कौन घूमना चाहिए? जिसने सब कुछ दिया है वो, कि जो दिया है वो? सोचिएगा आप इसके बारे में। तो देने वाला याद आता है, जो चीज दी होती है वो कम याद आनी चाहिए। लेकिन और जो चीजें हमने देखी हैं, जो कि उन्होंने हमें दी हैं, उससे अगर देने वाला याद आए तो उससे अच्छी बात और क्या, जिसको हम कहते हैं ग्रैटिट्यूड, जिसको कहते हैं धन्यवाद। तो परमात्मा कहते हैं सहज ही सर्व आकर्षण मूर्त बन जाएंगे। तो हमारे अंदर वो सारी शक्तियां आ जाएंगी कि हम जब नहीं चाहिए, हमें कुछ नहीं चाहिए, सब कुछ भगवान का दिया हुआ है, तो ऑटोमेटिकली हमारे अंदर वो आकर्षण आ जाता है। हमें ना नाम चाहिए, ना मान चाहिए, ना शान चाहिए, कुछ भी नहीं चाहिए। तो परमात्मा कहते हैं कि क्या तुम ऐसा बनना चाहते हो? क्योंकि या तो हम लिपस्टिक लगा लें, पाउडर लगा लें, मेकअप कर लें, टाई लगा लें, बूट्स लगा लें, ड्रेसअप कर लें और आकर्षण करें थोड़े समय के लिए, या तो वो टेम्परेरी आकर्षण या तो फिर आध्यात्मिक संपूर्ण पवित्र आकर्षण। दो चॉइसेस हैं, एक सदाकाल के लिए नहीं रहेगा और एक सदाकाल के लिए रहेगा। सोचिएगा इसके बारे में। omshanti इसके साथ।